नमस्कार, मेरा नाम है आयुष पाल और आप देख रहे हैं India News Sports डिजिटल। और आज हमारे साथ मौजूद हैं India News Sports डिजिटल के संपादक मनोज जी। सर, आज एक अलग मुद्दे पर बात होने जा रही है। आज का मुद्दा ये है कि Virat Kohli से जो टी ट्वेंटी और वनडे की कप्तानी ली गई है, क्या ये उनके साथ ज़्यादती है?
<laughs> एक अच्छा सवाल आपने पूछा है। आ, दुखती रख पर आपने एक तरह से उंगली रख दी। ज़्यादती इस मामले में कहना ज़्यादा सही होगा, क्योंकि अगर आप देखें ना तो इनका वनडे का रिकॉर्ड भारत जो एज ए captain भारत में किसी का नहीं है जो Virat Kohli का है। 95 परसेंट नाइन्टी फाइव मैचों में से मतलब आप देखिए पैंसठ मैच जीते हैं उनकी कप्तानी में और सत्तर दशमलव चार तीन का परसेंट का उनका औसत है। ये बेहतरीन है। अगर दुनिया की बात करें, पूरी दुनिया भर की, तो ये रिकी पॉन्टिंग और हेंसी क्रोने के बाद ये सर्वश्रेष्ठ है। तो ऐसी स्थिति में अगर कोई, और इससे भी बड़ी बात यह है कि वो कप्तानी करना चाहते थे, क्योंकि पीछे जब उन्होंने इंस्टाग्राम पर खबरें भी थी और इंस्टाग्राम पर भी डाला था, सोशल मीडिया पे उन्होंने पोस्ट किया था, साफ तौर पर उन्होंने ये कहा था कि भाई मैं टेस्ट और वनडे cricket पर एकाग्र रहने के लिए, कंसंट्रेट करने के लिए टी ट्वेंटी cricket की कप्तानी छोड़ रहा हूँ और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद मैं कप्तानी नहीं करूँगा।
खबरें आई थी ऐसी,
लेकिन उसके बाद ऐसा क्या घटा, या ये कहिए कि कप्तानी तो वैसे कोई भी नहीं छोड़ना चाहता, इतना आसान नहीं होता आपका कप्तानी, आप लीडरशिप वाले रोल में हो और फिर और इतने सफलतम कप्तान हो भारत के जो किसी और ने ऐसी सफलता हासिल ना की हो।
लीडरशिप छोड़ दें। हम्म।
लेकिन अब सवाल है कि Rohit Sharma का दोष क्या है? Rohit Sharma को जितने मैचों की कप्तानी करने का मौका मिला, काम चलाऊ कप्तान ही थे, लेकिन उन्होंने बहुत अपना अपने काम को बखूबी निभाया है।
तो मेरा अगला सवाल आपसे यही था कि Rohit Sharma इस रोल में कितने फिट बैठते हैं और उनके लिए आगे कैसा रास्ता रहने वाला है सर?
देखिए, Rohit Sharma का सवाल है, जहाँ तक है ना, वो बेहतरीन कप्तान साबित हुए हैं, चाहे निदहास ट्रॉफी हो, चाहे निदहास ट्रॉफी के अलावा एशिया कप हो, उसके अलावा आईपीएल के पाँच पाँच ट्रॉफियाँ जीतना हो, तो टी ट्वेंटी और वनडे दोनों उनको बड़े सूट करते हैं उनके खेल के हिसाब से। तो अब एक परिवर्तन तो कहते हैं ना, एक नियम है सृष्टि का, तो बदलाव तो देखिए कोई भी कप्तान छोड़ना नहीं चाहता, आपको कप्तानी जो है सौंपनी पड़ती है, क्योंकि अगर आप जितने कप्तान बनाएंगे अलग अलग, अगर आप वनडे का अलग कप्तान बनाएंगे, टी ट्वेंटी का अलग कप्तान बनाएंगे, तो white ball cricket में एक प्रतिद्वंदिता या कहीं ना कहीं वैचारिक मतभेद ज़्यादा उभर कर आ सकते हैं। अगर टेस्ट का रेड बॉल cricket का अलग कप्तान हो, white ball का अलग कप्तान हो, तो ये सोच थोड़ी सी ज़्यादा पॉजिटिव है, उसमें ज़्यादा हित टकराव, हितों का टकराव नहीं होता। अगर आप देखें तो पुजारा, अजिंक्य रहाणे, ईशांत शर्मा, उमेश यादव, ये कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो सिर्फ टेस्ट मैच ही खेलते हैं, तो ऑल फॉर्मेट वाले खिलाड़ी इतने ज़्यादा नहीं होते, तो इसलिए टकराव भी कम होते हैं।
सर, जैसा कि इतिहास, एक चीज़ कहावत है कि आपको अगर इतिहास समझना हो तो आपको आपको भविष्य देखना होगा, आपको इतिहास समझना हो तो आपको पीछे जाना पड़ेगा, आपको पास देखना पड़ेगा।
मैं आपका आशय समझ गया हूँ बिल्कुल।
तो मेरा आपसे प्रश्न ये था कि क्या ऐसा पास में भी होते आया है इंडिया टीम में कि पुराने पुराने समय में भी जो हमारे प्लेयर्स थे उनके साथ भी ये चीज़ें होती है पुराने कप्तानों के साथ?
देखो जी, सबसे बड़ी बात तो ये थी जिस जिस घटना ने भारतीय cricket के मायने बदल दिए वो थी उन्नीस सौ तिरासी का वर्ल्ड कप जीतना। वो भी एक ऐसी टीम का जीतना जिसने पिछले दो वर्ल्ड कप में, यानी पहले वर्ल्ड कप में और दूसरे वर्ल्ड कप में सिर्फ एक मैच जीता था। मतलब जो बांग्लादेश या जिम्बाब्वे की हालत है, बांग्लादेश में नहीं बल्कि जिम्बाब्वे या उससे भी आप नीचे की टीम मान सकते हो, वो स्थिति भारत की थी। और वो अगली बार तीसरे वर्ल्ड कप में आती है, चैंपियन बन जाती है, और जो पिछली दो बार की चैंपियन है उसको हराकर चैंपियन बन जाती है। ये तो कोई मतलब अजूबा ही अजूबी बात थी, बहुत अजूबा हुआ था। तो Kapil Dev उस टीम के कप्तान थे, लेकिन उसके बाद सब उल्टा होता गया। उसके बाद जो है वेस्ट इंडीज़ आई, उसने धो डाला आपको भारत में आकर, और उसके बाद साल भर भी नहीं लगा उनके उनसे कप्तानी छीन ली गई। इसी तरह Sunil Gavaskar जो हैं टीम के कप्तान थे, और वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ जो हुआ था एक आयोजन, उसमें भारत ने खिताब जीता था, और उसके बाद गावस्कर भी बहुत लंबे समय तक कप्तानी नहीं कर पाए, उनको भी कप्तानी छोड़नी पड़ी।
जी जी जी।
सौरभ गांगुली, जिनको ये माना जाता है कि विदेश में उन्होंने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया, बतौर कप्तान जीतना सिखाया, वो भी बड़े अजीबोगरीब रहस्यमय परिस्थितियों में कह लीजिए, उनको भी कप्तानी छोड़नी पड़ी।
हाँ जी जी जी।
Sachin Tendulkar को छोड़नी पड़ी। Sachin Tendulkar के साथ तो ये कप्तानी छोड़ी है जब वनडे cricket में उनको बता दिया गया था कि अब आप, आपको हम सचिन की वजह से आप पर गौर नहीं करेंगे, आपके परफॉर्मेंस जो है वही काउंट करेगा, तो वो बंदा जो है छोड़ छाड़ के यहाँ से कप्तानी का रिटायरमेंट करके वो चले गए मसूरी।
वही काउंट कर।
मसूरी में भी उनका एक घर है, वहाँ भी एक घर बनाए हुए उन्होंने, वो वहाँ चल दिए, एकदम अज्ञातवास में चले गए।
हाँ हाँ हम्म।
तो जितने पुराने खिलाड़ी जितने भी रहे हैं वो आ, कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ों से प्रभावित हुए हैं, घटनाओं से। और कुछ एक घटनाएं छोड़ दीजिए, वो अपवाद हैं। ब्रायन लारा को देख लीजिए या Rahul Dravid को देख लीजिए। Rahul Dravid तो वेस्ट इंडीज़ और इंग्लैंड में जीतने के बावजूद उन्होंने कहा मैं बैटिंग पर कंसंट्रेट करना चाहता हूं, इसलिए मैं कप्तानी नहीं करूंगा। ब्रायन लारा ने भी कुछ ऐसा ही कहा। तो लारा और द्रविड़ तो अजूबे हैं, लेकिन बाकी जिस जितने भी कप्तान रहे हैं सबके चेहरे लटके हुए थे, क्योंकि उन्होंने बहुत शानदार, देखिए ना अजूबा, इससे अजूबा क्या होगा जो मैंने Kapil Dev का आपका उदाहरण दिया, या इससे अजूबा क्या होगा जो Virat Kohli का मैंने उदाहरण दिया कि सेवेंटी परसेंट आपका पर सक्सेस रेट है जो इंडिया में किसी कप्तान का नहीं रहा।
जी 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 जी।
वनडे cricket की कप्तानी की बात मैं कर रहा हूँ, और टी ट्वेंटी और टी ट्वेंटी में भी उनका ठीक ठाक प्रदर्शन रहा है, अच्छा प्रदर्शन रहा है। तो किस आधार पर आपने उनको बाहर किया है, सवाल ये भी उठता है। लेकिन अब थोड़ा व्यवहारिक होना पड़ेगा, हमें प्रैक्टिकल अप्रोच अपनानी पड़ेगी, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिकल नहीं होंगे ना इस मामले में, क्योंकि जब आप वनडे में अलग कप्तान होंगे, टी ट्वेंटी में कोई अलग कप्तान होंगे, ऐसा सिर्फ आपको बांग्लादेश की टीम में मिलता है, और बांग्लादेश टीम का क्या हश्र है वो आपके सामने है।
तो मेरा दूसरा सवाल भी इसी चीज़ से जुड़ा हुआ था आपसे कि two captain formula India team के लिए कितना अच्छा साबित होगा, जिस हिसाब से इंडिया टीम का परफॉर्मेंस है अभी, Virat Kohli कप्तानी में हम देखते आ रहे हैं टीम इंडिया काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, तो ये जो फॉर्मूला BCCI लेकर आई है इससे कितना हद तक टीम इंडिया को फायदा होने वाला है या नुकसान होने वाला
देखिए, एक समय था जब एक ही कप्तान तीनों फॉर्मेट में कप्तानी करता था तो वो बहुत अच्छा माना जाता था, आदर्श माना जाता था। जैसे पाकिस्तान को देखिए या जैसे आप न्यूजीलैंड को देखिए, वहाँ बाबर आजम है, उधर केन विलियमसन है, अकेले तीनों फॉर्मेट की कप्तानी करते हैं। लेकिन अब मायने अब बदल गए हैं, अब क्योंकि बोझ बहुत ज़्यादा हो जाता है, अंतर्राष्ट्रीय cricket का दबाव जो होता है ना, उससे कहीं ना कहीं आपका खेल भी प्रभावित होता है। आप Virat Kohli को देखिए, उनका परफॉर्मेंस, ये तो हमने आंकड़े बताए हैं उनके अच्छे एक कप्तान के तौर पर, लेकिन अगर खिलाड़ी के तौर पर देखें 2021 में देखें या 20 के बाद से उनके प्रदर्शन में बिल्कुल डाउनफॉल आता गया, 30 से नीचे का एवरेज आ गया, जबकि कुछ एक साल ऐसे भी बीच में आए हैं जब उनका टेस्ट cricket का औसत एक वर्ष में ही तकरीबन 70 या 70 प्लस का औसत उस पर्टिकुलर ईयर का पहुंच गया था, 70, 75, 80 तक उसने उन्होंने रन बनाए हैं। तो यदि परफॉर्मेंस में गिरावट आती है और यदि टू फार्मूला जो सोच है कप्तान की, कप्तान चुनने की, उससे अच्छे परिणाम आते हैं। अब ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड को देखिए, ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के कप्तान अलग अलग हैं। कमिंस आजकल एशिया सीरीज में आप देख ही रहे हैं, पैट कमिंस को कप्तानी पांच विकेट फाइव विकेट हॉल किया उन्होंने, कप्तान है वो टीम के, नए कप्तान, उन्नीस सौ छप्पन के बाद पहली बार कोई ऐसा कप्तान आया जो फास्ट बॉलर है।
है? काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस, पांच विकेट हॉल लिया उन्होंने। हम्म
उसके अलावा अगर हम देखें तो उनका जो वनडे का या जो white ball का जो कप्तान है एरन ऑस्ट्रेलिया का, वो एरन फिंच है। इंग्लैंड की बात करो, वहाँ जो रूट जो बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं इस एशेज टेस्ट में, सेंचुरी के करीब है और शायद पहली सेंचुरी वो बना लें ऑस्ट्रेलिया में जाकर, तो वहाँ पर जो रूट है और मॉर्गन है।
बात सेशन में हाँ बना लें जाकर।
अब मॉर्गन जो है वो आ, उनकी अगुवाई में टीम ने कप वर्ल्ड कप जीता था 2019 का, और टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप जो है ऑस्ट्रेलिया ने जीता है।
मॉर्गन
तो हम दो टू फार्मूला जो थ्योरी है उसके जब परिणाम अच्छे आ रहे हैं तो हम उस पर उंगली नहीं उठा सकते। लेकिन जो अलग अलग, बेशक विराट को थोड़ा बुरा लगा होगा, इनके प्रति मुझे थोड़ी सहानुभूति भी है, लेकिन जब इसमें सवाल है कि Rohit Sharma का कोई दोष नहीं है, उम्र इनकी भी बढ़ रही है, उम्र उनकी भी बढ़ रही है, तो Rohit Sharma को अब मौका नहीं मिलेगा तो कब मिलेगा? मैं तो कहूँगा कि अच्छा आदर्श स्थिति ये है कि भारत अब जो उपकप्तान है उसकी खोज करे, क्या ऋषभ पंत को बनाना है या के एल राहुल को बनाना है, क्योंकि उसमें आ, क्योंकि वही भविष्य के कप्तान की उसमें आपको उसमें प्रतिबिंब दिखाई देगा।
देखना। सर इसके अलावा मेरा ये क्वेश्चन था आपसे कि जैसे हम एक इंडिया टीम का डीएनए देखते हैं Virat Kohli की कैप्टनसी के अंदर, जिसमें हम देखते हैं कि टीम इंडिया बिल्कुल अटैकिंग खेलती है, तो क्या रोहित की कप्तानी में भी टीम इंडिया वनडे और टी ट्वेंटी में उतने ही अटैकिंग वे में अपने अपोनेंट्स के खिलाफ खेल पाएगी?
नहीं, बिल्कुल खेल पाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ी सोच जो है ना, अप्रोच थोड़ी सी अलग होती है, क्योंकि ये बिल्कुल इनकी कप्तानी जो है काफ़ी कुछ Rohit Sharma की महेंद्र सिंह धोनी से मिलती जुलती है। पैनिक क्रिएट नहीं करते, आ, कोई दबाव हावी नहीं होने देते, और ये बहुत ज़रूरी भी होता है। हालांकि मुंबई इंडियंस में ऐसा नहीं है, मुंबई इंडियंस में अगर आप जाएंगे तो बस यही होता है, हर एक को एक टेंशन बनी होती है, यार जीतना है, ये मैच जीतना है। अगर आप चेन्नई सुपर किंग्स के उसमें जाएंगे तो पता ही नहीं चलता कि आज उनका अगले दिन मैच है, वो आराम से खेलते हैं, वो इंजॉय करते हैं, इंजॉय करने को कहते हैं।
मैच
थोड़ा सा मैं कहता हूँ अगर ये थोड़ा सा बदलाव कर लें प्रेशर ना लें, जो मुंबई इंडियंस में प्रेशर होता है खिलाड़ियों पर, तो उसके बेहतर परिणाम आएंगे। और वो उन्होंने प्रूव भी किया है। और काम चलाऊ कप्तान के तौर पर अगर आप टीम को जिताते हैं तो जब आप स्थायी तौर पर कप्तान बन जाएंगे तब तो आपको टीम भी आपके मतलब की टीम मिलेगी। आप टीम मैनेजमेंट का हिस्सा ही नहीं होंगे, बल्कि आप प्रबल वो होंगे, मजबूत पक्ष आपका होगा, आपका स्टैंड होगा एक कि मुझे ये प्लेयर चाहिए, इसके लिए मेरा ये ये लॉजिक है, और आप चयनकर्ताओं को कन्विंस भी करवा सकते हैं। तो अब इस भूमिका में आ गए हैं Rohit Sharma, तो मुझे लगता है अच्छे परिणाम आएंगे।
अभी पिछला जो हमारा टी ट्वेंटी गुजरा है, जिसमें हम लोगों ने देखा कि टीम इंडिया आगे नहीं बढ़ पाई ग्रुप स्टेजेस से, तो क्या कहीं हद तक ये भी चीज़ जिम्मेदार है Virat Kohli की कप्तानी जाने को लेकर?
एक कारण तो ये भी है बिल्कुल, क्योंकि अगर आप परिणाम नहीं देंगे, आप देखिए ना, आपने बायलैटरल सीरीज में Virat Kohli की कप्तानी में हमने बहुत शानदार प्रदर्शन किया, आला दर्जे का प्रदर्शन किया। ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में एक बार नहीं दो बार हराया, एक मौके पर तो आ, हमारी बेंच स्ट्रेंथ ने ही उन्हें हरा दिया। वहीं इंग्लैंड के, के खिलाफ भी हमने दो एक की महत्वपूर्ण बढ़त बनाई। साउथ अफ्रीका में सीरीज नहीं जीते, लेकिन साउथ अफ्रीका में मैच जीते। तो कुल मिलाकर Virat Kohli की कप्तानी को लेकर कोई संदेह इस बात को लेकर नहीं है, क्योंकि बायलैटरल के वो चैंपियन रहे हैं, लेकिन आईसीसी ट्रॉफी ना जीत पाना एक तो ये बड़ा कारण, और दूसरा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हमें बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी उनसे, क्योंकि 2019 में हम आखिरी बाधा में न्यूजीलैंड ने, अंतिम पूर्व बाधा में न्यूजीलैंड ने सेमीफाइनल में हमें शिकस्त दे दी। यहाँ पर भी वही कुछ हुआ, यहाँ पाकिस्तान से भी हारे जो पहले कभी नहीं हारे थे, न्यूजीलैंड से भी हम हारे, तो उससे हमारे सेमीफाइनल में पहुंचने के रास्ते वैसे ही बंद हो गए थे। क्योंकि अब फिर उसके बाद आप अफगानिस्तान पे उम्मीद करें कि वो किसी अच्छी टीम को हराए, न्यूजीलैंड को हराए, तो वो बेमानी होगा।
अब आने वाले समय में हम देखते हैं कि हमारे पास बड़े टूर्नामेंट्स आने वाले हैं, तो आप Rohit Sharma और Rahul Dravid आर स्क्वायर के फॉर्मूले को किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, आर स्क्वायर जो है बिल्कुल ये कहिए स्क्वायर वाली चीज़ सामने आएगी, परफॉर्मेंस में सुधार आएगा, क्योंकि Rohit Sharma, जैसा कि Ravi Shastri ने भी कहा है, बहुत अच्छा बयान दिया है कि Rohit Sharma प्लेयर के अंदर से बेस्ट निकालने के लिए जाने जाते हैं। यही उन्होंने मुंबई इंडियंस में साबित किया है। अगर वो इस तरह से कुछ निकालने में कामयाब हो जाते हैं, किसी किसी से किसी से हंड्रेड परसेंट कराना इतना आसान नहीं होता कि आप उसका हंड्रेड परसेंट इस्तेमाल करें। ऐसा नहीं कि मैं विराट को ऐसा कह के कि मैं उनका महत्व कम कर रहा हूँ, इस खिलाड़ी ने भी बहुत ज़्यादा, जिसे कहते हैं मोहम्मद सिराज को सिराज बनाने वाले वही यही खिलाड़ी हैं Virat Kohli. जसप्रीत बुमराह जिन पर एक ठप्पी लगी हुई थी उसके ऊपर कि आ, ये ठप्पा लग गया था कि ये तो white ball cricket का ही प्लेयर है, उसको टेस्ट cricket में खिलाया और वहाँ देखिए परिणाम आपके सामने है।
ये लेगेसी कहीं ना कहीं महेंद्र सिंह धोनी से ही आई है टीम इंडिया में।
महेंद्र सिंह धोनी में आई है, लेकिन धोनी और विराट में फ़र्क, कप्तानी में मूलभूत फ़र्क यही था कि धोनी जो है ना, एक गेंदबाज को एक डिब्बा समझते थे, उनसे बॉलिंग कराते थे और उसको पूरा डिक्टेट करते थे, खासकर स्पिनर्स को। आप कुलचा जोड़ी ने एक अच्छा परफॉर्मेंस किया, चिल्लाते थे, बताते थे कि इसकी ये गलती है, यहीं पर टिप्पा पड़ना चाहिए, यहीं पर ही ऑफ स्टंप की चौथे स्टंप पर गेंद डाल, चौथे पर डाल या पीछे कर, इसको थोड़ी सी शॉट खिला, या वो पूरा डिक्टेट करते थे।
हाँ, पीछे से हम लोग हमेशा स्टंप के पीछे से।
लेकिन Virat Kohli पूरी तरह छूट देते हैं। Rohit Sharma भी इस मामले में, वो Rohit Sharma Virat Kohli के ज़्यादा नज़दीक हैं, ये भी पूरी छूट देते हैं, ये डिक्टेट नहीं करते उस तरह से जैसे महेंद्र सिंह धोनी करते थे। तो रोहित में कुछ खूबियाँ Virat Kohli की खूबियां भी हैं कप्तानी की, नेतृत्व का जो आपने शुरू में सवाल किया था, और कुछ खूबियां उनमें कैप्टन कूल वाली यानी महेंद्र सिंह धोनी वाली भी खूबियां हैं। तो मैं तो कहूँगा ईश्वर करेगी हम आईसीसी ट्रॉफी जीतें और बायलैटरल सीरीज में जहां हमें खड़ा किया है Virat Kohli ने, उसके आगे हम देखें।
देखें,
लेकिन अब विराट के साथ जो कुछ हुआ है, मैं कहूँगा कि उन्हें अब थोड़ा साइकोलॉजिकली, ये पेशेवर वर्ल्ड है और आपने इतना कुछ अच्छा किया, उसके बाद कहीं आपका परफॉर्मेंस प्रभावित ना हो, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा।
मेरा आखिरी सवाल आपका इसी चीज़ से रिलेटेड था कि जैसे Virat Kohli से कप्तानी ले ली गई है तो अब आप क्या देखते हैं, क्या वो अपने गेम पे पूरी तरीके से फोकस कर पाएंगे और एक वापस जो हम पुराना विराट देखते थे उस तरीके से वापस इंटरनेशनल मैचेस में वो आ पाएंगे?
देखिए, ये पेशेवर सवाल बहुत अच्छा है और ये अगर वो बहुत ही पेशेवर तरीके से पेश आते हैं तो फिर तो प्रेशर से मुक्त हो जाएंगे। लेकिन अगर वो बहुत ज़्यादा संवेदनशील हों, बहुत ज़्यादा भावुकता उनके सामने आती है, इमोशनल हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो उसका असर उल्टा भी पड़ सकता है। तो जो भारतीय cricket के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि विराट विराट ही हैं और उनका जो व्यक्तित्व है, अगर आप देखें तो तीनों फॉर्मेट में आज तक भारत में कोई खिलाड़ी नहीं हुआ जिसका 50 से ऊपर का औसत रहा हो। कप्तानी के मैंने आंकड़े आपको बता ही दिए हैं।
बता ही दिया है।
तो आ, एक एक थ्योरी तो ये कहती है कि वो ज़्यादा जो BCCI की थ्योरी है या सौरभ गांगुली की थ्योरी है या सेलेक्टर्स की भी थ्योरी है कि वो ज़्यादा स्वच्छंद होकर, ज़्यादा खुलकर अब शॉट खेलेंगे वनडे cricket में, टी ट्वेंटी में, क्योंकि कप्तानी का दबाव नहीं है। तो लेकिन अब सवाल ये है क्योंकि वनडे में कप्तानी करना चाहते थे, अगर उनके अंदर का जो भावुकता जगती है तो उसका विपरीत असर होगा। अगर वो पेशेवर रुख का परिचय देते हैं, Rohit Sharma ने जैसे बहुत अच्छी पॉजिटिव बात कही है, बहुत अच्छा स्टेटमेंट दिया है कि हम Virat Kohli को साथ रखेंगे और वो हमारे टीम मैनेजमेंट का महत्वपूर्ण हिस्सा रहेंगे, हमेशा कप्तान रहेंगे।
आज ही स्टेटमेंट आया Rohit Sharma का, हम्म, वो हमेशा हमारे हमारे हमेशा कप्तान रहेंगे, ये
तो ये बहुत बड़ी बात है। Rohit Sharma ने वाकई ये कहकर बहुत बिल्कुल दिल जीत लिया है। तो मैं तो कहूँगा कि जो कुछ भी वस्तु स्थिति चल रही है तो उसमें Rohit Sharma निर्णायक रहने वाले हैं। अगर वो सबको साथ लेकर चलेंगे तो Virat Kohli भी 100% परफॉर्मेंस देंगे, क्योंकि Rohit Sharma हर खिलाड़ी से 100% परफॉर्मेंस कराने के लिए जाने जाते हैं।
जाने जाने। तो आज का ये हमारा डिस्कशन था, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। ऐसे ही डिस्कशंस अगर आपको और देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए India News Sports पर। धन्यवाद।
नमस्कार।